नमस्कार दोस्तों, welcome to knowledge ABC. मैं हूं निखिल। आज की तारीख है 21 January. आज की daily current affairs हम लोग देखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला न्यूज़ है हेल्थ से। तो जो ऑनगोइंग कोरोना की जो लहर चल रही है, थर्ड थर्ड वेव जो चल रही है कोरोना की, इसमें गवर्नमेंट की तरफ से बताया गया है कि जो मोर्टेलिटी रेट है, मृत्यु दर है, वो लोगों की काफ़ी कम है, क्योंकि इसका सीधा प्रभाव वैक्सीनेशन से दिख रहा है। मतलब जो लोग, जितने लोग वैक्सीनेशन कर लिए, वैक्सीनेशन जितनी ज़्यादा हो चुकी है, इसके कारण जो डेथ रेट है वो काफ़ी कम है अपेक्षाकृत। जो प्रीवियस जो दो वेव है, फर्स्ट और सेकंड वेव है, उसके कंपैरिजन अगर किया जाए तो उसमें काफ़ी मोर्टेलिटी रेट कम आ रही है, तो ऐसा गवर्नमेंट ने कहा। तो एक बड़ी बढ़िया बात है। तो ये पहली खबर थी। अब हम लोग चलते हैं दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है। तो आंध्र प्रदेश के chief minister Y S Jagan Mohan Reddy ने ये अपने ऑफिशियल्स को डायरेक्ट किया है कि हमारे जो जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, मतलब टोटल तेरह डिस्ट्रिक्ट हैं आंध्र प्रदेश में, और जितने भी डिस्ट्रिक्ट है, one district one airport के कंसेप्ट पे आप लोग को काम करना है। मतलब कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक एयरपोर्ट तो होना ही चाहिए। ये उनके इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बहुत बड़ा बूस्ट होगा और ऑलराउंड डेवलपमेंट होगा इससे। तो ये बहुत अच्छी खबर है। तो इससे ओवरऑल डेवलपमेंट पूरे स्टेट का, ना कि कैपिटल सिटी और पार्टिकुलर एक पार्टिकुलर एरिया के ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला खबर है इंडिया और Mauritius Relations के बीच में। कल ही पे पीएम मोदी और मॉरिशस के जो प्राइम मिनिस्टर है प्रविंद कुमार जुगनाथ, इन दोनों के बीच में वर्चुअल मीटिंग हुई और यहाँ पे दो मेजर प्रोजेक्ट का फाउंडेशन स्टोन रखा गया। तो पहला था कि college for training for civil servant, तो उनके देश के जो सिविल सर्वेंट है उनके ट्रेनिंग के लिए जो एक बिल्डिंग बनाई जाएगी, उनके लिए कॉलेज बनाया जाएगा, तो उसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया। और दूसरा है कि एक पावर सोलर पावर प्रोजेक्ट वहाँ पे नया एस्टेब्लिश किया जाएगा, तो इस दोनों के लिए वहाँ पे फाउंडेशन स्टोन रखा गया, ये दोनों वर्चुअल मीटिंग में। और साथ में जो ये जो पूरा पैसा लगेगा इसमें वो 4.74 मिलियन डॉलर का ये पूरा प्रोजेक्ट है। और ये 2017 में इंडिया गवर्नमेंट और मॉरिशस गवर्नमेंट के बीच में बायलैटरल एमओयू साइन हुआ था, जिसमें एज ए ग्रांट 4.74 मिलियन दिया गया था, तो उसी पैसे से ये बनेगा। तो ये ग्रांट है, मतलब कि ये लोन नहीं है, मतलब इसको रिटर्न नहीं करना पैसा, ये एज ए फ्री का पैसा होता है। तो ये हमारा इंडिया Mauritius Relations को और भी ज़्यादा बूस्ट करेगा। तो बढ़ते हैं अगले खबर की तरफ। तो ये डिफेंस की तरफ से स्वीडिश डिफेंस कंपनी स्वैब वो 84 antiarmour weapons बनाती है। ये जो आप देख रहे हैं ये वाला जो वेपन है, ये वाला वेपन बनाती है। इसे इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स दोनों के लिए सेलेक्ट किया गया है और ये इंडिया खरीदेगा स्वैप स्वैप कंपनी से। तो ये बहुत ही नहीं एंटी टैंक के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है या फिर वारफेयर में भी इस्तेमाल किया, बैटल tested है। आ, तो इसको इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स दोनों खरीदने के लिए मसौदा साइन हो गया, अब ये खरीदा जाएगा। तो ये मेनली यूज़ होता है कि जैसे बंकर उड़ाना है, किसी के बिल्डिंग को पूरी को ध्वस्त करना है, तो ये सिंगल शॉट होता है और ये काफ़ी बैटल टेस्टेड और बहुत ही बढ़िया हथियार है, तो इसके लिए ओके हो गया, तो अभी ये खरीदाएगा। अगली डिफेंस की तरफ से बात हो रही है, तो ये तो खरीदने की बात थी। अभी दूसरी बात है कि जो BrahMos, अपना जो BrahMos है उसका Extended range का टेस्ट कंडक्ट किया गया है चांदीपुर, उड़ीसा के चांदीपुर टेस्ट रेंज से। लगभग बोला जैसा बोला जा रहा है, ऐसा डाटा तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन बोला जा रहा है 600 से 700 किलोमीटर का ये रेंज कवर किया है और ये सक्सेसफुल ट्रायल था। तो ये पब्लिक डोमेन में बताया नहीं गया एग्जैक्ट कितना किलोमीटर ने इसने ट्रैवल किया, बट ये लगभग 600 से 700 किलोमीटर का ये रेंज ट्रैवल किया है। और इसमें काफ़ी सारी जो जो इसके पार्ट पुर्जे होते हैं वो काफ़ी इंडिजीनियस किया गया, मतलब कि अपने देश स्वदेशी लगा के लगाया गया इसमें। तो इसका परफॉर्मेंस काफ़ी सक्सेसफुल रहा और जो भी इसका जो डाटा है वो रिकॉर्ड किया गया। तो ये इस तरह का पहला टेस्ट था। बढ़ते हैं अगले खबर, पर्सन इन न्यूज़ में है। तो पर्सन इन न्यूज़ में है कि अपने पुराने फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट के जज एस रंगनाथन, उनका मृत्यु हो चुकी है। वो 1992 में वो जुडिशियल सर्विस से रिटायर किए थे और वो संस्कृत स्कॉलर भी थे। इंटरनेशनल रिलेशंस की एक और बात कर लेते हैं। तो इंटरनेशनल रिलेशन में यूएस ने वार्न किया है रशिया को कि आप यूक्रेन पे इन्वेड करोगे तो इसका बहुत ही बुरा प्रभाव होगा आपके ऊपर, आपकी इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाई जाएगी और भी इसका यूएस रिप्लाई देगा। तो ये व्हाइट हाउस की तरफ से बोला गया। लेकिन साथ में जो बाइडन ने एक अजीब सा बयान दे दिया है कि अगर आप रशिया के द्वारा छोटे मोटे अगर इनकर्शन होते हैं, छोटे मोटे अगर घुसपैठिया होती है, तो उसको हम लोग बातचीत से सुधार लेंगे। तो ये अमेरिका की अजब सी पॉलिसी है। एक बार तो कह रहे हैं कि पूरा अटैक, मतलब इनका इन्वेड अगर करता है रशिया, जो रशिया और यूक्रेन के बीच में जो टसल चल रहा है, तो इसकी जो अगर अटैक करता है तो काफ़ी सीवियर इसके कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे। और उधर से दूसरी तरफ से जो बाइडन कहते हैं अगर थोड़ा मोटा भी अगर करते हो तो फिर उसको हम टॉलरेट कर लेंगे, बातचीत से बात को सॉल्व कर लेंगे। तो ये अजब टाइप का बयान है, लेकिन इंटरनेशनल रिलेशन है, कोई भी अगर रशिया पे ज़्यादा कुछ अमेरिका करता है तो फिर न्यूक्लियर वार होने का डर है। तो ये मिला जुला के चल रहा है। देखते हैं आगे क्या न्यूज़ इन, अभी ये तो न्यूज़ आ गई, चली गई, भी हो सकता है इन्वेजन हो भी जाए रशिया का यूक्रेन पे। जैसे रशिया ने लास्ट टाइम इनके क्रीमियन पेनिनसुला को हथिया लिया था, उसी तरह फोर्सफुली, उसी तरह हो सकता है कि यूक्रेन का कुछ पार्ट इस बार फिर से रशिया हथिया ले। तो देखना होगा आगे क्या क्या होता है, जैसा होगा मैं अपडेट करता रहूँगा। तो समझ लेते हैं जरा मैप में कि यूक्रेन का लोकेशन क्या है, क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट के व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि प्लेसेस इन न्यूज़ में आ जाता है। तो यूक्रेन एक European country, east European country है, ठीक है। पहले ये फॉर्मर यूएसएसआर का ही पार्ट था, ये आप यूक्रेन देख सकते हैं, ये यूक्रेन मैप में, ये ये और ये इसका ये इसका क्रीमियन पेनिनसुला है। इस पार्ट को रशिया ने पहले ही कुछ साल पहले ही हथिया चुका है। अभी रशिया के जो टैंक्स और ये सब खड़े हैं इसके बॉर्डर पे, तो इसके हो सकता है कुछ पार्ट इसके हथिया ले फिर से, तो ये इशू चल रहा है अभी। तो यूक्रेन का पोजीशन हम लोग देख लिए, ईस्ट यूरोपियन कंट्री है और इसके साथ साथ कौन से कौन से कंट्रीज के लगे हुए हैं। तो सबसे पहले तो ये ब्लैक सी से लगता है, ठीक है, सी ऑफ एजॉफ है वो उससे भी लगता है। उसके साथ साथ अगर हम देखें, अगर नॉर्थ से शुरू करें तो बेलारूस से लगता है, पोलैंड से लगता है, स्लोवाकिया से इसकी बॉर्डर लगती है, हंगरी से इसकी बॉर्डर लगती है, रोमानिया से लगती है और मोल्डोवा से लगती है। इन छह कंट्री से इसकी लगती है और साथ साथ रशिया से तो इसकी बाउंड्री लगती है। बढ़ते हैं अगले खबर की तरफ। अगला खबर इकोनॉमिक्स से है। तो India Ratings and Research ये एक एजेंसी है जो कि है फिच ग्रुप, जो कि फिच रेटिंग जो देती है वर्ल्ड लेवल में, ये हंड्रेड परसेंट ओनरशिप है इन्हीं का, ये इन्हीं की सब्सिडियरी ग्रुप है जो इंडिया में काम करती है और इंडिया का रेटिंग्स देती है, मतलब इकोनॉमी कितना प्रोग्रेस है तो ये सब क्रेडिट रेटिंग देती है। तो इन्होंने बताया है कि 7.6% का जीडीपी ग्रोथ रेट रहेगा 2022 और 23, 23 में इंडिया का। तो ये इन्होंने बताया। और इसके पहले कुछ महीनों पहले ही इसी मंथ लास्ट मंथ में तो एनएसओ जो इंडिया का अपना है तो उन्होंने बताया था कि लगभग 9.2% की ग्रोथ रेट रहेगी जीडीपी में। तो ये सब चलते रहता है। तो ये एक न्यूज़ में था, तो ये फिच के भी जो इंडियन वाला जो सब्सिडियरी है तो उन्होंने ये बताया 7.6 बताया। अब देखना रियल में कितना आता है। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन ऑफ the day के तरफ। तो which country recently shift its capital, कौन सा कंट्री है जो रिसेंटली में अपना कैपिटल को शिफ्ट किया है? पहला ऑप्शन है नराउ, फिजी, Indonesia और नाइजर। तो इसमें से बताना आपको कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है जकार्ता। जकार्ता से कैपिटल Nusantara शिफ्ट हुआ है Indonesia का। तो इसका करेक्ट आंसर Indonesia. Indonesia ने रिसेंटली अपना नया कैपिटल बनाने का सोचा है। ये हिंदू का आर्टिकल भी है। इसमें नया कैपिटल इनका जकार्ता से Nusantara हो जाएगा। एक बार मैप में देख लेते हैं कि इनका एग्जैक्ट लोकेशन क्या है। तो ये अपना पूरा Indonesia है, जो येलो कलर में ये जो दिख रहा है ये वाला पार्ट, ये पूरा जावा आइलैंड, सुमात्रा आइलैंड। तो पहले ये जावा आइलैंड जो ये वाला है, इस, इस वाले आइलैंड पे ये जकार्ता इनका कैपिटल है, यहाँ पे पहले कैपिटल था। तो अभी ये काफ़ी मतलब सी लेवल से काफ़ी क्लोज हो गया, मतलब सी का लेवल राइज होने के कारण इसको डूबने का खतरा है। तो इन्होंने अपना कैपिटल ये जो बोर्नियो आइलैंड है, बोर्नियो आइलैंड पे अपना नया कैपिटल शिफ्ट किया है और नया कैपिटल का नाम Nusantara है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में भी एक पॉइंट के व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। Thank you very much. आपको वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आप हमारे Telegram चैनल पे भी जुड़ सकते हैं। मेरे Telegram चैनल का आईडी है knowledge underscore A B C. Thank you very much.